Hello friends, welcome to my channel, Mom's Fits Care. है जब बच्चा सर नीचे कर लेता है, तो माँ को कैसा मैसूस होता है? कुछ सिम्टम्स हैं जिससे आप पता कर सकते हैं कि आपका बच्चे ने सर नीचे किया है कि नहीं किया है? कौन से whens में बच्चा सर नीचे करता है? bridge baby, transverse baby क्या वो delivery से पहले सर नीचे करते हैं या नहीं करते हैं तो वही सब मैं इस वीडियो में डिसकस करने वाली हूँ तो पहले जनररली 32 weeks से लेके 36 weeks के अंदर जो बेबी है वो अपना सर नीचे कर लेता है delivery के लिए तो उस तोरन क्या होता है ये भी सारे case में नहीं होता, कुछ pregnant lady का क्या होता है, बच्चे breech position में रहते हैं, मतलब उनका सर उपर रहता है, और कुछ pregnant lady में क्या होता है, उनका बच्चे ऐसे horizontal position में रहते हैं, आइदर left side उनका सर होता है, बेबी का सर नहीं तो right side, तो उस case में क्या होता है, 32-36 weeks में बच्चों का सर नीचे नहीं आता है, तो उस case में क्या होता है, देखा जाता है कि जब labor pain start होता है, तो उस टेम भी बच्चा सर नीचे कर लेता है, अगर बच्चा सर नीचे कर लिया तो आराम से नॉर्माल डिलिवरी हो जाएगा तो जो जेनरल केस है जिस जहां पे बच्चे 32 विक्स में जेनरली सर नीचे करते हैं उस टेम कुछ बदलाव आता है प्रेगने लेडी में उसको देखके आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका बच्चे ने सर नीचे किया है या न पेट थोड़ा नीचे के तरफ ऐसे जूलता हुआ दिखाई देगा फर्स्ट सेकेंड वान आपको जो नीचले हिस्सा है पेट का नीचे का पार्ट जो प्राइवेट पार्ट है उसके उपर आपको प्रेसर हमेसा लगा रहेगा आपको लगेगा कुछ बहुत भारी सा जो आपका अंडा का सफेद पाट जैसा आपका बाहर निकलता रहता था जो जिसको फ्वाइट डिस्चार्ज बोलते हैं तो वह डिस्चार्ज के होगा वह भी बढ़ जाएगा और आप जब भी सो रहे हैं या आप ट्वायलेक चाते हैं यूरिन पास करते हैं वह लिख होन और यहां लेकिन यह भी ध्यान रखें अगर फाइट डिस्चारज के साथ आपका ग्रीन कलर या थोड़ा थोड़ा सा ब्ल पिंकुस टाप का कलर निकल यह तो ओके शंड़ा से ज्ञाट पर आकस प्लोड ग्रेशक को कुछ निकल रहा है तो यह रिस्क की चीज़ एघर आप तो तुरन्द डॉक्टर के साथ जाके आपको कंसर्ट करना है बात करते हैं सबसे इंपोर्टन जिससे आपको पता चल जाएगा कि हां बच्चे ने सर नीचे कर लिया है तो वैसे तो आप जब अल्टरसाउंड के लिए जा रहे हैं लाश्ट ट्राइमिस्टर में तो पोश्टरियर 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 पोश ऐसा करके front facing रहेगा तो ऐसा नहीं कि posterior baby नौर्माल डिलिवरी नहीं होता है लेकिन लास तक उसको position change करना पड़ता है बेबी को move करते रहना पड़ता है उसके बार जाके normal delivery पॉसिबल होता है तो जो anterior baby है तो उस case में आपको anterior हो या posterior हो तो जो बेबी सर नीचे कर लिए हैं तो आप क्या करिए अगर घर में पता लगाना चाहते हैं तो आप ऐसे करके रिलक्स होके बैट चाहिए बैटने के बाद क्या करिए आपके पेट के निचले हिस्से को नाभी के नीचे पॉर्सन को ऐसे हाथ में पकर के थोड़ा टाइम के जैसे अगर आपको नाभी के तरफ आपको फ्याति के तरफ अगर आपको फेल हुगा है जैसे चाती के तरफ अगर आपको फील हो रहा है कि उस साइड में कुछ लात मानने जैसा बबल्स जैसा तो समझ जाएगा कि बच्चा उसका सर नीचे कर लिया है तो आपको यह तीन चार बार अग्दम ध्यान लगा कि अगर रेगुलार करेंगे तो आप आराम से पता लगा सकते हैं जी से पता चल जाएगा कि बच्चे ने सर नीचे कर लिया है और एक चीज़ जो बच्चा सर नीचे करता है तो आप उपर का पोशन जो है वो खाली हो जाताए तो जिलनों का इसीडिटी उल्टी का प्रॉब्लम था ठीक हो जाता है और लेकिन पीट का दर्थ थोड़ा और आप around 39 weeks में है तो आपको धिहान रखना है लेबर पेन के लिए जब पिरियेट स्ट्राइक कप अपको फील हो रहा है थोड़ा पेट कड़क होने जैसा लग रहा है तो आपको उस चीज को मार्क करना है और धिहान रखना है आपके एक्टिब लेबर पेन के लिए उसके ब लाइक को सेर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्यावाद रहा है